मुरादबाद की थाना सिवी लाइन पुलिस ने आज ऐसे तीन शातिर चोरों को गिरफतार किया है जिन्होंने स्मार्ट सेटी योजने के तहर लगाई गई लाखो रूपी की पॉलाइट लाइट ही चुराली थी इनके तीन साथी पहरे ही पुलिस के हत्ते चड़ चुके हैं मुरादबाद के सुन्देरे करण है तू सिवी लाइन इलाके में लगी पॉलाइट लाइट कायव होने से पिछली दिनों पुलिस की कारे पढ़नाली पर ही प्रशन चिन लग गया था क्योंकि जो लाइट कायव हुई थी वो सिवी लाइन ठाने से मात्र सो मीटर की दूरी पर हुई थी इस मामले में मुरादबाद की पुलिस की खासी पजीहत भी हुई थी और हो भी क्यों ना ये लाइट अटल पटपट जो लगी ती जिसका उदगाटन मुख्यमंतरी योगी अधित्यनाद द्वारा किया था इस मामले में एक महापूर्व सिवी लाइन पुलि जीब गुनावत ने इसे बड़ी काम्यावी मान कर चल रहे हैं आज प्रेस कॉनफरेंस के दौरान उन्होंने पूरी जानकारी देते हुए बताई कि यह बड़ा गैंग है यहां पे नगर निगम ने जिला बुलादाबाद के सौनदेर करण के लिए कार्ट रोड के आस पा इस समद्ध में पहले भी एक मुकदमा पंजिकरत करके एक तीन लोगों को जेल पेजा गया था उनके पास से लाइटे बरामत की गई थी उसमें उसी दौरान जो जो इनसे सूचना मिली थी उसी के तहत कुछ मुल्जिमों की तलाश थी जो की अभी तीन मुल्जिम उस दौ पुलाड लाइटे बरामत हुई है और इसके अलावा इन से बातचीत में यह भी निकल के सामने आया कि यह सब लाइटे चोरी करके यह अपने नशा का शौक पूरा करते थे और इनके पास से स्मैक भी बरामत हुआ है और इनको गिरफतार करके तहना उसमें जो की लगा कर पूरी थी उस पर आवश्यक रूप से प्रोप लगी वा जौब आफ्ने के चाहिए यह तीनों के तीनों जो इनके नाम है दिलशाद शेक, सर्ताज और पन्ना तीनों के तीनों असालत पुरा के रहने वाले हैं मूलत है यह पश्चिमंगान के रहने वाले हैं इनके पास इ यह लगातार मतलब अपने नशे के शौक पूरा करने के लिए गटनाई किये हैं और अभी भी इनको भेजने के बाद इस चोरी की इस तरह की जो गटनाई हैं उनके रुप लगेगा पूर में जो गटना हुई थी क्या उसमें भी लोगों का हाथ पचोरी हो पूर में जो तीन लोग पकड़े गए थे उन लोगों ने यह बताया था कि इस तरह की गटनाई करने वालों में कुछ और लोग भी शामिश हैं तभी से इनके नरंतर तलास चुन रही थी इसी दौरा में जो कुछ और इस प्रकार के ने चुटने होती तोरी करते हैं